नमस्कार आंगनबाड़ी बहनों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आप ही के अपने एजुकेशन और सबसे तेज न्यूज वाले चैनल में। दोस्तों चैनल पर फर्स्ट बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर जरूर प्रेस करेगा, क्योंकि आंगनबाड़ी बहनों आपको पता है कि आंगनबाड़ी से जुड़ी जो कोई भी खबर होती है, जो कोई भी अपडेट्स होती हैं, वो सबसे पहले आपको प्रोवाइड करवाई जाती हैं, वो भी विद प्रूफ के साथ, पूरी सच्चाई के साथ। तो जी हाँ दोस्तों, आज हो चुकी हैं 8 दिसंबर 2020। आज के दोस्तों अलग अलग राज्यों की जो आंगनबाड़ी आशा वर्करों, सहायिकाओं व बहनों से जुड़ी जो जरूरी अपडेट्स हैं वो आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली हैं। तो वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक जरूर देखते रहिएगा और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक एंड शेयर भी जरूर कर दीजिएगा। चलिए फ्रेंड, जान लेते हैं आज की सबसे पहली अपडेट्स। तो दोस्तों सबसे पहली अपडेट्स दरौंदा से है कि कार्यक्रम आंगनबाड़ी केंद्र पर पूरी की गई गोद भराई की रस्म। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो कि प्रखंड अंतर्गत सभी आंगनबाड़ी केंद्रों में सोमवार को पोषण अभियान के तहत केंद्र संख्या पचासी, सत्यासी, उनतीस, एक सौ बयालीस, तिहत्तर, एक सौ बयालीस, एक सौ इकहत्तर व एक सौ निन्यानवे आदि पर गोद भराई की रस्म अदा की गई है। और इसमें पोषक क्षेत्र यानी कि पोषक क्षेत्र की गर्भवती महिलाओं को बुलाकर परंपरागत तरीके से गोद भराई की रस्म पूरी की गई है। इस रस्म में महिलाओं के हाथों में नारियल, चुनरी, सिंदूर, बिंदी सहित अन्य सामग्री देते हुए गोद भराई की रस्म अदा की गई। साथ ही गर्भवती महिलाओं के परिजनों को भी केंद्र पर बुलाकर देखरेख संबंधित जानकारी दी गई है। और अगली जो अपडेट दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो, जंजर भवन, किराए के जिंजर भवन में चल रहा है आंगनबाड़ी केंद्र। दोस्तों अपडेट मंडार से है और इकतीस मिनट पहले की दोस्तों ये अपडेट्स हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो कि निकटवर्ती ग्राम पंचायत पीथापुरा में संचालित आंगनबाड़ी केंद्र के पास खुद का भवन नहीं होने से किराए के भवन में संचालित किया जा रहा है और किराए का भवन जंजर होने से बारिश के दिनों में छत टपकने लगती है। और यहाँ कार्यरत आंगनबाड़ी कार्यकर्ता ने बताया कि आंगनबाड़ी में 20 बच्चे आते हैं और बजट सिर्फ 200 से 300 रुपये तक ही मिलता है, इसीलिए दूसरा भवन किराए पर नहीं ले सकते हैं। पूर्व सरपंच नानजी राम देवासी ने बताया कि गांव दो आंगनबाड़ी केंद्र हैं और जिसमें से एक पिछले 10 सालों से किराए के पुराने मकान में संचालित किया जा रहा है और पंचायत ने कई बार विभाग को अवगत कराया, लेकिन आज तक समाधान नहीं हो सका। और ग्राम विकास अधिकारी रणजीत वाणिका ने बताया कि पंचायत स्तर पर नया भवन बनाने के लिए दो बार प्रस्ताव बनाकर भेजा है, लेकिन बजट अभी तक मंजूर नहीं हुआ है। और नेक्स्ट जो अपडेट्स यहाँ पर आप देख सकते हो बसिया जिले से हैं कि समस्या आंगनबाड़ी केंद्र को दिया गया गैस चूल्हा। जी हाँ दोस्तों, ये भी अपडेट्स आज की है कि बसिया प्रखंड अंतर्गत सोमवार को बाल विकास परियोजना कार्यालय की तरफ से सभी एक आंगनबाड़ी केंद्रों में गैस चूल्हा का वितरण किया गया। और इस अवसर पर प्रखंड विकास पदाधिकारी रविंद्र कुमार गुप्ता ने बताया कि वितरण करते हुए उन्होंने कहा है कि जैसे गैस वितरण से लकड़ी चूल्हा की समस्या समाप्त हो गई है और बरसात के मौसम में सहायिकाओं को खाना पकाने में भारी समस्या होती थी, अब गैस चूल्हा पर भोजन बनने से बच्चों को सही समय पर खाना मिल सकेगा और न ही अब आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सहायिका जो भी हैं जो खाना बनाने वाली होती हैं उनको कोई कोई समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा। और नेक्स्ट जो अपडेट दोस्तों राजस्थान के दौसा जिले से अपडेट लगाई गई है कि न्यूट्री गार्डन की ली गई है जानकारी। आंगनबाड़ी केंद्र पर सेक्टर मीटिंग में पहुंचे कलेक्टर, न्यूट्री गार्डन की जानकारी ली। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो सैंथल कस्बे के आंगनबाड़ी केंद्र प्रथम पर कलेक्टर पीयूष कुमार की अध्यक्षता में मासिक सेक्टर मीटिंग हुई, जिसमें उपस्थित सेक्टर के आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं से कलेक्टर द्वारा केंद्र संचालित की गई जानकारी व पोषाहार वितरण की जानकारी, टीकाकरण एवं न्यूट्री गार्डन की जानकारी ली गई और उप निदेशक ओम प्रकाश वरिष्ठ व सीडीपीओ दिनेश मीणा द्वारा कलेक्टर को आंगनबाड़ी केंद्रों पर मिलने वाले लाभार्थियों सहित कई जानकारियां दी गई और कार्यक्रम में सीडीपीओ संदीप शारदा सिकराय, सीडीपीओ रविकांत लवाणा, कांता शर्मा सीडीपीओ और वहीं दोस्तों सावित्री अरोड़ा सीडीपीओ बांदीकुई, मुरारी लाल मीणा सीडीपीओ महुआ आदि अनेक जो हैं इस मौके पर मौजूद रहे हैं। और नेक्स्ट अपडेट दोस्तों यहाँ पर आप देखो जिंद से है कि मर्डर, आंगनबाड़ी सुपरवाइजर महिला की हत्या, ड्यूटी से आए पति को किचन में पड़ा मिला पत्नी का शव। जी हाँ दोस्तों, अपडेट हनुमान नगर की है कि हनुमान नगर निवासी आंगनबाड़ी सुपरवाइजर कमलेश देवी 50 वर्ष की उम्र है, उनके घर में ही उनकी हत्या कर दी गई है। शनिवार रात करीब पौने आठ बजे तक उनका पति शुगर मिल में ड्यूटी कर घर पहुंचा तो उसे अपने पति का शव किचन में पड़ा मिला और मुंह व नाक से खून निकला था और चेहरे पर चोट से निशान थे और घर के सारे सामान अपनी जगह से अलग थे। और पति की सूचना पर पहुंची पुलिस, थाना पुलिस मौके पर पहुंची और जांच के लिए शरीर को भेजे गए हैं। और रविवार को पति के बयान पर अज्ञात के खिलाफ हत्या का केस दर्ज किया और पुलिस आसपास में लगे सीसीटीवी फुटेज को चेक करने में लगी हुई है और बयान में किसी रंजिश की बात सामने नहीं आई है। और पुलिस का कहना है कि अभी तक जो तथ्य सामने आ रहे हैं उनके अनुसार हत्या में आसपास का या कोई पहचान का व्यक्ति शामिल हो सकता है। और नेक्स्ट अपडेट दोस्तों यहाँ पर आप देखो प्रदर्शन ओटीपी सिस्टम के खिलाफ आंगनबाड़ी सेविकाओं ने सीडीपीओ कार्यालय के बाहर किया है प्रदर्शन, बोली नए सिस्टम से बड़ी परेशानी। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो, आपको बताइए कि जो अब जो लाभार्थी हैं उनको जो है टीएचआर का वितरण है वो ओटीपी के माध्यम से किया जा रहा है और ओटीपी के माध्यम से आंगनबाड़ी बहनों को, लाभार्थियों को जो है पोषाहार वितरण करने में बहुत बड़ी परेशानी, बहुत बड़ी जो है दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो आंगनबाड़ी केंद्र पर पोषाहार वितरण के लिए ओटीपी सिस्टम लागू किए जाने पर आंगनबाड़ी सेविकाओं में बेचैनी बढ़ गई है और इस सिस्टम के लागू होने से आंगनबाड़ी सेविकाओं ने शनिवार को प्रखंड मुख्यालय में बाल विकास परियोजना कार्यालय के समक्ष प्रदर्शन कर विरोध भी किया है। और आंगनबाड़ी केंद्र पर कार्यरत सेविकाओं का कहना है कि ओटीपी सिस्टम लागू होने से काफ़ी परेशानी भी हो रही है। और नेक्स्ट जो अपडेट दोस्तों यहाँ पर आप देखो कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं का मिला प्रशिक्षण। जी हाँ दोस्तों, अपडेट उत्तर प्रदेश के सिद्धार्थ नगर से है कि जिला एवं बाल विकास सेवा एवं पुष्टाहार विभाग द्वारा पोषण वाटिका की स्थापना के लिए आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को केयर टेकर का प्रशिक्षण कार्यक्रम लोहिया कला भवन में सोमवार को आयोजित किया गया है। तो दोस्तों ये थी आज की आंगनबाड़ी आशा वर्करों से जुड़ी जो मुख्य खबरों की अपडेट्स। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat। Thanks for you watching my video.